नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं hindustan zinc के बारे में, जिसे हम लोग वेदांता के सब्सिडरी के नाम से जानते हैं और वेदांता की कंपनी hindustan zinc है फ्रेंड्स। और इन्होंने अभी-अभी अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। आप देख सकते हैं कि 19 जनवरी 2023 यहाँ प्रेजेंट हो रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि वेदांता की ये सब्सिडरी कंपनी hindustan zinc किस तरह के रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे इस कंपनी के जो कंसोलिडेटेड डेटा है वो प्रेजेंट हो रहे हैं और ये जो फिगर आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन करोड़ में प्रेजेंट हो रहे हैं, तो आप इसे इन करोड़ में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड्स, hindustan zinc के द्वारा जो टोटल इनकम पोस्ट किया गया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो 8,214 करोड़, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो 8,703 करोड़ का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो 8,269 करोड़ का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो यहाँ पे जो 500 करोड़ के आसपास आपको गिरावट दर्ज होते हुए hindustan zinc में दिखेगी। इसके अलावा अगर आप ईयरली बात करेंगे तो भी यहाँ पे आपको थोड़ी सी गिरावट देखने को अवश्य मिलेगी इनके टोटल इनकम में। इसके अलावा अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो hindustan zinc के द्वारा जो एक्सपेंस पोस्ट किया गया है वो 5028 करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था वो 4778 करोड़ का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था वो 4411 करोड़ का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका जो एक्सपेंस है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इंक्रीज करते हुए दिखा है और ईयरली वाइज भी कंपेरिजन करेंगे तो भी इनका जो एक्सपेंस है वो यहाँ पे इंक्रीज किया है। तो फ्रेंड्स, इन्होंने जो अपना नेट प्रॉफिट प्रेजेंट किया है, it means hindustan zinc को जो शुद्ध लाभ हुआ है इस क्वार्टर में वो 2156 करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर में 2680 करोड़ का था, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में hindustan zinc ने जो अपना नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो 2701 करोड़ का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका जो नेट प्रॉफिट है उसमें गिरावट दर्ज हुई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी और ईयर ऑन ईयर भी। तो चलिए देखते हैं कि इस कंपनी का जो मेन बिजनेस है जिंक, लेड, सिल्वर और मेटल का, तो देखते हैं इनका जो मेन बिजनेस जिंक और लेड है इसमें इन्होंने बढ़ोतरी दर्ज की है या फिर वहां पे भी इनका गिरावट दर्ज हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस कंपनी का दो मेजर बिजनेस हैं जो यहाँ आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं, जिंक लेड का और सिल्वर मेटल का। तो यहाँ पे इनका जो जिंक लेड का जो बिजनेस है इसमें थोड़ी सी गिरावट यहाँ दर्ज हुई है, ये ज़्यादा गिरावट नहीं है। कहा जा सकता है कि इस बार का जो इनका रिजल्ट है वो एक मिला-जुला रिजल्ट देखने को मिला है, बहुत बड़ी गिरावट तो नहीं कह सकते हैं। और ये एक स्ट्रांग कंपनी है और डिविडेंड भी बहुत ज़्यादा भर भर के ये कंपनी देती है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।